लम्हों ने ख़ता की है और सदियों ने सज़ा पाई है। तो ये जो लम्हों की ख़ता थी और वो सदियों की जो हमारी रेजिलियंस थी और काम था, उसको चौपट कर दिया कुछ लम्हों ने। इसलिए इन चीज़ों को याद रखना बहुत ज़रूरी है।
सरयू में स्नान करते हुए उनको अपनी वो सिंध भूमि, अपने सिंध स्थान याद आ गया है और वो कहते हैं कि काश कुछ ऐसा मिरेकल हो कि सरयू का जल और सिंधु का जल मिले और विभाजन समाप्त हो जाए।
IGNCA and National Council of Promotion of Sindhi Language on the occasion of PartitionHorrorsRemembranceDay, releasing a book titled RevisitingPartition, Tales of Displacement, Horrors, Negotiations and Reconciliations, edited by DrSachchidanandJoshi ji and Dr. Ravi Prakash Tekchandani ji.
आज़ादी का AmritMahotsav सांस्कृतिक मंत्रालय द्वारा अनुमोदित कार्यक्रम के अनुसार इस पुस्तक को देश के प्रत्येक विश्वविद्यालय में पहुंचाया जाएगा। इसके साथ ही इन्दिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र द्वारा पूरे देश भर में विभाजन विभीषिका पर एक प्रदर्शनी का आयोजन किया गया था। उस प्रदर्शनी को भी एक पुस्तक के रूप में तैयार किया गया है।
जब 2021 में माननीय प्रधानमंत्री जी ने विभाजन विभीषिका दिवस के रूप में 14 अगस्त को स्मरण करने की बात कही थी, तब उसके पीछे का जो उद्देश्य था वो बहुत स्पष्ट था कि विभाजन की त्रासदी के बारे में आगे आने वाली पीढ़ी भी जाने और समझे। संभवतः इतिहास का सबसे बड़ा मानव संहार और आबादी का सबसे बड़ा विस्थापन जो कि भारत की आज़ादी के बाद हुआ, वो विश्व के इतिहास में कहीं दर्ज नहीं हुआ। इससे तुलनात्मक रूप से छोटी त्रासदियाँ विश्व के इतिहास में दर्ज हुईं और उनके बारे में बहुत सारी बातें लिखी और पढ़ी गईं, लेकिन अन्यान्य राजनीतिक कारणों से इस विभाजन की विभीषिका के बारे में बहुत अधिक चर्चा भारत में करना मुनासिब नहीं समझा गया, जबकि वास्तविकता ये है कि इस विभाजन की विभीषिका के कारण जिन लोगों ने अपने जीवन की बहुत अधिक यातनाएँ और त्रासदी भोगी है, उनको कहीं न कहीं अपनी अभिव्यक्ति का स्थान मिलना चाहिए था। वे स्मृतियाँ जो इस विभाजन के दौरान उनके मन में अंकित हैं, उसको कहीं न कहीं स्वर भी मिलना चाहिए था। ऐसे कुछ प्रयास व्यक्तिगत रूप से कुछ लोगों ने किए, कुछ संस्थाओं ने भी किए, जिसमें विभाजन की त्रासदी के संबंध में कुछ-कुछ बातें डॉक्यूमेंट की गईं, लिखा गया। लेकिन एक तरह का संस्थागत प्रयास जिसमें ये महसूस हो कि भारत की पूरी की पूरी जनता इस विभाजन की विभीषिका से कहीं न कहीं अपने आप को जोड़ती है और अपने आप को कहीं न कहीं उसके साथ सहानुभूति प्रदर्शित करती है, ऐसी कोई गतिविधि इतने वर्षों में नहीं हुई थी। ये हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी की ही इच्छा और दृष्टि थी कि जब हम अपनी आज़ादी के पचहत्तर वर्ष मनाएँ, यानी जब हम अमृत काल में प्रवेश करें तो कम से कम युवा पीढ़ी इस बात को ज़रूर जाने कि भारत ने ये आज़ादी किस तरह के बलिदान देकर, किस तरह के लोगों का त्याग देख कर प्राप्त की है, ताकि जब हम भारत का नव निर्माण करें तो कम से कम हमें इस बात का स्मरण रहे, एहसास रहे। पिछले साल इंदिरा गांधी राष्ट्रीय कला केंद्र को विभाजन की विभीषिका स्मृति दिवस के आयोजनों का दायित्व भारत सरकार के संस्कृति मंत्रालय द्वारा सौंपा गया था और इस संबंध में कला केंद्र द्वारा और विभिन्न संस्थाओं द्वारा पूरे देश में प्रदर्शनियों का आयोजन किया गया, सेमिनार का आयोजन किया गया और इसके साथ ही संगोष्ठियों का आयोजन अलग-अलग स्थानों पर हुआ। हमने कुछ फिल्में भी युवा फिल्म निर्देशकों से बनवाई, फिल्म की प्रतियोगिता भी की और हमने देखा कि कैसे ये जो युवा फिल्म निर्देशक हैं अपनी अभिव्यक्ति के माध्यम से विभाजन की विभीषिका को अभिव्यक्त कर रहे हैं। इस सब के साथ इस पुस्तक की योजना भी बनी जिसका आज यहाँ पर लोकार्पण हुआ है। ये देखा गया कि ऐसे कई शोधार्थी हैं जिन्होंने विभाजन से संबंधित विषयों पर अपने-अपने शोध लिखे हैं। आमतौर पर हमारी शिक्षा व्यवस्था की त्रासदी ये है कि वे सारे शोध विश्वविद्यालयों की पुस्तकालय में ही दर्ज होकर रह जाते हैं, उसका कहीं सामान्य जनता, जनता के साथ कोई साक्षात्कार नहीं होता है। श्री रवि प्रकाश टेकचंदानी जी ने ये बीड़ा उठाया कि वे ऐसे सभी शोधार्थियों को साथ लेंगे, एकत्रित करेंगे और उन्हें प्रेरणा देंगे कि वे विभाजन की त्रासदी पर एक बार फिर से एक ऐसा आलेख शोधपरक लिखें जो आने वाले समय में कहीं न कहीं दिशा दर्शन देता हो। इस दृष्टि से इसमें हमने ऐसे दस आलेख जो शोधपरक आलेख हैं वो प्रस्तुत किए हैं। ये अकादमिक जगत के लिए एक बहुमूल्य धरोहर इसलिए है क्योंकि इसमें जो भी आलेख प्रस्तुत किए गए हैं वे तथ्यपरक आलेख हैं। हो सकता है भावना की दृष्टि से वे थोड़े कम हो, लेकिन तथ्यों की दृष्टि से वे परिपूर्ण हैं, जो अकादमिक जगत के लिए ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो एक तरफ भावना का भी प्रश्न है और एक तरफ आंकड़ों का भी प्रश्न है। आप देखते हैं कि लाखों लोग बेघर हो गए या अपना घर छोड़ के दूसरी जगहों पर गए, ला, कई लाख लोगों की जानें गईं। महिलाओं पर जो अत्याचार हुए उसकी अपने आप में कहानी बहुत हृदय विदारक है। बच्चों ने जो कुछ झेला वो अपने आप में बहुत ही ज़्यादा आपको कहीं ना कहीं हिला देने वाला है, स्पंदित कर देने वाला है। ये सारी बातें सिर्फ इसलिए कि हमें इस बात का स्मरण रहे कि आगे आने वाले भारत को हम कैसे बनाना चाहते हैं, उसकी नींव में क्या है, क्या संकल्प है।
एक बार भारत का बंटवारा हुआ है, आगे दोबारा ऐसा फिर न हो, हम सब भारत की एकता के लिए कैसे संकल्पित हो सकते हैं, इसके बारे में भी सोचने का आज दिवस है। और इस दृष्टि से ये पुस्तक कहीं ना कहीं उसमें सहयोग करेगी, आपका मार्गदर्शन कर पाएगी। इस इस ही मंशा से ये पुस्तक आपके सामने हमने प्रस्तुत की है। विभाजन विभीषिका दिवस और इसकी मंशा, आज सुबह भी अगर माननीय प्रधानमंत्री जी का ट्वीट आपने देखा होगा तो उन्होंने भी इस बात को स्पष्ट किया है कि वे उन तमाम लोगों के साथ हैं जिन्होंने इस विभाजन की विभीषिका में अपना परिवार खोया है या अपनी कहीं ना कहीं पूरी की पूरी संपत्ति खोई है। इसमें कहीं समाज में वैमनस्य फैलाने की मंशा नहीं है, इसे समाज को जोड़ने की मंशा है, समाज को एक साथ रखने की मंशा है और एक भारत श्रेष्ठ भारत ऐसा बनाने की मंशा है। इस दृष्टि से हम सभी आज संकल्प करें, ये आज के दिन की शायद हमारी सबसे बड़ी उपलब्धि होगी।
यह उत्सव का पल नहीं है, यह स्मरण का पल है। और ऐसा स्मरण जो हमें शक्ति देता है, जो हमें दृष्टि देता है और बार-बार ऐसी गलतियाँ न करने का एक ऐसी दिशा भी देता है। सब लोग सामान्यतः पूछते हैं कि ऐसे स्मरण, इस प्रकार की विभीषिका का स्मरण क्यों करना। आदरणीय सच्चिदानंद जी ने भी और बहन जो यहाँ पर बोल रही थी उन्होंने भी स्पष्ट किया, रेखांकित किया कि स्मरण के पीछे भाव ये है कि हम आगे वाली पीढ़ियों को ये ट्रांसमिट कर सकें, उनको बता सकें और भविष्य का कहीं कुछ ऐसा सूत्र उसमें मिल जाए कि क्या हम इस खंडित से अखंडता की ओर बढ़ सकें। इसके पीछे भावना ये है। आप लोगों के सम्मुख इस पुस्तक प्रकाशन को लेकर के जो विविध इसमें लेख हैं, अकेडमिक भी हैं, लेकिन वो कहानियों को लेकर, उपन्यासों को लेकर, संस्मरणों को लेकर के बहुत अच्छी तरह बुने और गुने गए हैं। उसमें पंजाब की कहानियां हैं, उसमें सिंध की कहानियां हैं, उसमें बंगाल और बांग्लादेश की कहानियां हैं। और आप लोगों से आग्रह है कि उस पुस्तक का वाचन करें, पठन करें और अपने दोस्तों से भी इस बात को पहुंचा के देखें। दिल्ली विश्वविद्यालय ने अभी कुछ दिन पूर्व आप सब लोगों को सूचना ये देना समीचीन लगता है कि centre for independence and partition studies के नाम से एक अभी-अभी उन्होंने एक सेंटर डेवलप किया है और उस सेंटर के द्वारा भी वो प्रेरणा आदरणीय मोदी जी के द्वारा दिए गए उद्बोधन के पश्चात है। हमारे प्रेरक पुरुष हैं आदरणीय मोदी जी, जो हम लोगों को निश्चित रूप से यह दिशा देते हैं, हमें शिक्षा देते हैं कि हम जीवन में अपने किन-किन बिंदुओं को लेकर के जीवन यापन करें और आगे बढ़ें। दो छोटी सी घटनाएँ, समय निर्धारित है, उसी अंतराल में अपनी बात कहना चाहूँगा। बात 1947 की है, तो आप लोगों के सम्मुख ये प्रश्न भी उठाना चाहता हूँ आप लोगों के चिंतन के लिए कि जब देश बढ़ता है स्वतंत्रता के साथ-साथ, तो पंजाब और बंगाल के दो टुकड़े होते हैं और भारत के दोनों हिस्सों में आधा-आधा हिस्सा आता है। लेकिन एक ऐसा हिस्सा जिसको सिंध क्षेत्र कहा गया है, उसका एक गांव भी इधर नहीं आ पाता है। आप कुछ शोधार्थी यहाँ पर बैठे हैं, उस कालखंड में कांग्रेस पार्टी के अध्यक्ष कृपलानी जी होते हैं और कृपलानी जी के अध्यक्ष होते हुए भी एक गांव, एक छोटा सा टुकड़ा, इतना बड़ा उसका सीमांत क्षेत्र अगर आप दें, गुजरात के कच्छ से लेकर के और मुनाबाव, जोधपुर और जैसलमेर तक, एक गांव भारत के इस ओर नहीं आ पाता है। ऐसा ही नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पोस्ट के साथ होता है। सीमांत गांधी का नाम आप लोगों ने सुना हुआ है। बलोचिस्तान के साथ ऐसा होता है। तो क्या उनका दर्द, उनकी पीड़ा, उनका स्मरण आज के दिन उनका नहीं होना चाहिए? मैं आभार प्रकट करना चाहूँगा इस IGNCA विशिष्ट संस्थान का, आदरणीय राय साहब का, आदरणीय हमारे जोशी साहब का, कि उन्होंने इस पुस्तक के स्वरूप को स्वीकार किया, प्रकाशित किया, आज आप सबके सम्मुख आता है। मैं अपनी माँ के एक दो उदाहरण आपके सम्मुख रखूंगा अति संक्षेप में। उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद उन्नीस सौ सड़सठ में सिंधी भाषा को संविधान में सम्मिलित किया जाता है और उन्नीस सौ सड़सठ के पश्चात 1977 का वो एक छोटी सी घटना है। अयोध्या में रामनवमी का मेला लगा हुआ है। एक सिंधी भाषी युवक जिसे डॉक्टर साहब के नाम से जाना जाता है, वो अपने छोटे बच्चे आठ और दस साल के बच्चे को लेकर के अयोध्या में रामनवमी के दिन स्नान कराने ले जाता है, उसका स्नान कराता है और सीढ़ियों पर उसे बैठा देता है। और वो छोटा सा बालक आठ दस साल का क्या देखता है कि सभी समाज जो वहाँ पर भीड़ है वो सूर्य की ओर, पूर्व की ओर अर्घ दे रहे हैं, उस ओर दिशा करके दे रहे हैं। एक अकेला शख्स है, अकेला व्यक्ति व्यक्ति है जो उल्टा खड़ा है, अपोजिट डायरेक्शन में खड़ा है। मैं दूर से कहता हूं कि पापा ये क्या कर रहे हैं, सब लोग उधर देख रहे हैं, आप भी उधर देखिए। वो इशारा करते हैं कि बेटा आप रुको, मैं आता हूँ। वो कुछ मंत्रों का उच्चारण करते हैं, स्नान करके आते हैं, मुझे गोद में बैठाते हैं और कहते हैं बेटा आज मुझे सिंध याद आ गया है। आज उस रामनवमी के पल में सरयू में स्नान करते हुए उनको अपनी वो सिंध भूमि, अपने सिंध स्थान याद आ गया है और वो कहते हैं कि काश कुछ ऐसा मिरेकल हो कि सरयू का जल और सिंधु का जल मिले और विभाजन समाप्त हो जाए। ये जो पीड़ाएं हैं ये उस समाज ने जिसने भोगी है, वो पंजाब का समाज हो, बंगाल का समाज हो, उर्दू भाषी समाज हो या जो सिंधी भाषी समाज हो, उसने भोगा है। दूसरी एक छोटी सी घटना आप लोगों के सम्मुख रखता हूं। देश अपनी आज़ादी का 50 वर्ष मना रहा होता है। कुछ पत्रकार स्थानीय अयोध्या के ही मेरी माँ के पास आते हैं और प्रश्न करते हैं, बड़ा अजीब सा प्रश्न करते हैं। पत्रकारों का स्वभाव है अजीब सा प्रश्न करना। और वो प्रश्न करते हैं कि आप तो बहुत ही इस समय धन धान्य से परिपूर्ण हैं, संपन्न हैं, फिर आप देश की इस सिंध का स्मरण क्यों करते हैं? माँ ने जो उत्तर दिया उसकी चार पंक्ति मैंने लिखी है, उसके बाद अपनी बात पूरी करता हूँ। उन्होंने उस पत्रकार से उत्पन्न दिया, किसी सिंधन के गर्भ से जन्म लेकर के तो देखो, करते हो याद जश्न आज़ादी को तुम साल दर साल, सैंतालीस की काली रात भी याद करके तो देखो, और चीख खून बलात्कार बिछो खुद बखुद दिख जाएगा, किसी विस्थापित की आंख में झांक करके तो देखो।
और कहते हो क्या हुआ जो सिंध छोड़ आए, कहते हो क्या हुआ जो सिंध छोड़ आए, अपने मोहल्ले को जरा छोड़ करके तो देखो, और बिछोह के दर्द का एहसास अभी हो जाएगा, अपनी माँ से दो पल जुदा हो करके तो देखो। और उठाते हो भेजा सवाल राष्ट्रगान से सिंध निकाल दो। कुछ लोग ऐसा आचरण पिछले दिनों करते रहे। उठाते हो बेजा सवाल राष्ट्रगान से सिंध निकाल दो, नहीं मिलेगा सिंधियों सा बलिदान, खोज करके तो देखो, और सिंधियों की देशभक्ति व तप का अनुभव हो जाएगा, किसी सिंधन के गर्भ से जन्म लेकर के तो देखो।
It's indeed my proud privilege and honor to be here as a guest of honor, to be a part of this Partition Remembrance Day with the theme of Tales of Displacement, Horror, Negotiation and Reconciliation. The remembrance of this day was witnessed today at my own university called Indira Gandhi Delhi Technical University for Women, IGDTUW, with the complete support of Indira Gandhi National Center for the Arts. They have been kind enough to put up the exhibition at my own university, which witnessed a complete enthusiasm among the young girls to see and go through all the things which were displayed there in a meticulous manner. I personally feel it is very pertinent to document the events related to partition so that remembrance is transferred to the future generation and the history may not repeat itself. I also feel that the shared grief when such partitions are expressed, since I've been hearing similar stories of partition from my own father, who is 90 years old, and from my mother, who tell me 1947, when they had to leave some of their brother and sister, and they went back, could not get anything. They told me when they came back there, they were having a splendid life, almost 20 rooms, and one room was having Krishna Murti, where they used to do prayers in the morning by pouring milk and other things. And when they came here, they took a shelter in one of the camp called as Kingsway Camp, where food was given, maybe bare minimum food. They decided not to eat the food. They used to go to railway station, sell that food and take money out of it. The mass migration of people across the newly drawn borders led to immense suffering. These are the stories when we learn from our heart. It's just a story told by my own parents, which is just one family. And I think about those millions of people who have undergone such violence, such rape, and other things which have destroyed the families. That's the reason I think it's very, very pertinent to remember this day so that at least the future generations or the people who have not heard of these stories, it should stay in their heart somewhere and our country remains safe and this history is not repeated.
मैं जब अपने से पूर्व वक्ताओं की बातें सुन रही थी तो मेरा मन एक तो जो एकेडमिक पढ़ाई लिखाई वाली चीज़ है उस पर गया। दूसरा, अपने जो परिवार के व्यक्तिगत अनुभव हैं उन पर गया और उसमें से कुछ स्थितियाँ जो मैंने सुनी, बचपन से सुनी, देखी, तो मैं उसको आपके सामने प्रस्तुत करने का प्रयास करूँगी। तो जहाँ तक एकेडमिक चीज़ों की बात है तो इस पुस्तक में जो हॉरर्स Revisiting Partition का है उस पर मैं बाद में आती हूँ, लेकिन जो स्लाइड्स हैं, जो एग्ज़िबिशन है, उसमें मुझे लगता है कि सबसे पहले तो आ, हम जितने लोग हैं सब यहीं पढ़े लिखे लोग हैं, मगर कभी भी हमें ये नहीं बताया गया कि भारत को आज़ादी मिली ही नहीं। What India received was a dominion status. That too was a negotiation of partition. Now tell me how good is that? कि जिन लोगों को महान बना दिया गया आज़ादी के बाद, वो लोग तो देखा जाए तो आज़ादी की लड़ाई में कुर्बान होने वाले जो वीर वीरांगनाएँ थे, उनको उनके साथ ही न्याय नहीं कर पाए और डोमिनियन स्टेटस लेकर बैठ गए, और वो भी किस कीमत पर? विभाजन की कीमत पर। और इतिहास के पन्नों से उसको गायब कर दिया गया और हम सबको कह दिया गया स्वतंत्रता दिवस है। और इसके बदले में भारत ने क्या-क्या कीमत अदा की, पैसा वैसा ये वो कई चीज़ें थी, वो हम अदा करते रहे, जिसके बारे में जिक्र होना चाहिए। एक सेपरेट उसके ऊपर एक एकेडमिक रिसर्च भी होनी चाहिए, डॉक्यूमेंटेशन भी होनी चाहिए। और अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी ने पार्टीशन और मॉडर्न इंडिया के इतिहास पर रिसर्च को स्वीकारा ही है, तो मैं कहूँगी खाली डोमिनियन स्टेटस के ऊपर बाकायदा रिसर्च, एकेडमिक कंट्रीब्यूशन ज़रूर होना चाहिए। दूसरा, वो बातें जो कुछ लिखी हैं, कुछ अनलिखी हैं और कुछ लिख कर हटा दी गई हैं, उनमें एक लाहौर के अंदर हीरा मंडी है और वो हीरा मंडी जो है तवाइफ खाना है। जो रिकॉर्ड्स कहते हैं, वो रिकॉर्ड्स कहते हैं कि पचपन हज़ार, पाकिस्तानी रिकॉर्ड कहता है, पचपन हज़ार से अधिक पार्टीशन के बाद जो औरतें थीं उनको वहाँ पहुँचाया गया था। मुझे लगता है याद रखने जैसी चीज़ें हैं। बारह हज़ार एबडक्ट की गई, ये रिकॉर्ड कहता है। कई हज़ार कुएं में कूद के मर गई, ये रिकॉर्ड कहता है। कई बेटियों को उनके पिता ने मार दिया, ये रिकॉर्ड कहता है। भाइयों ने मार दिया, क्योंकि उनके बच के वहाँ से निकलने के कोई चांस नहीं थे। और उसी के साथ मुझे याद आती है, जो एक राइटिंग में भी है, परंपरा जौहर की, तो लोग आज भी उसको, ख़ास तौर पे इतनी सारी महिलाएं यहाँ बैठी हैं और आज हम महिला अधिकार और एम्पावरमेंट और तमाम बातें करते हैं, मगर भारतीय परिप्रेक्ष्य और सभ्यता संस्कृति के मापदंड से मैंने कई लोगों को सुना रहे भाई क्यों ही ये सब करना था, क्यों ही मरना होता है, आप सेक्स स्लेव बन जाओ, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। मुझे लगता है कि जो भारतीय परंपरा है, समाज है, उसमें महिलाओं का ऐसा स्थान है और उनकी ऐसी मानसिकता है कि वो किस तरीके की स्लेवरी एक्सेप्ट नहीं करेगा, वो अपनी जान की बाजी लगाना, कुर्बानी देने को कई बार बेहतर समझेगा। और उसी का नतीजा है कि ये सब चीज़ें भी हमारे इतिहास का हिस्सा है। अब मैं इससे रिलेटेड थोड़ा सा दो दो स्लाइड्स हैं जो डायरेक्टली मेरी फैमिली से रिलेटेड है। एक है कि सबसे बड़ा जो विस्थापन है वो मिंट कुमरी से हुआ, और जो कई सौ सौ एकड़ ज़मीनों के मालिक थे वो यहाँ पर सब कुछ छोड़ के आ गए। और हमारे परिवारों में कभी आप नोटिस कीजिएगा, जब आपने रेलवे स्टेशन की बात सुनाई तो मैं उससे रिलेट करके आपको एक बात बताना चाहती हूँ। बचपन में कुछ बातें समझ नहीं आती, पर बड़े होकर आपको समझ आती है। तो बचपन में मुझे कभी समझ नहीं आया कि हर तीन महीने में, छः महीने में, नौ महीने में मेरी दादी रात को उठ जाती थी, ज़ोर ज़ोर से दहाड़े मारती थी, बार बार सालों दर साल वो एक ही बात कहती थी। वो कहती थी, मैं जुत्ती भी नहीं पाई सी, बच्चियां नूं कुच्छड़ च लैके नट गए। Which means I could not wear my slippers. I carried the children in my arms and ran. Now, a woman who came from a background of riding horses, children spoiled enough to take the silver utensils out of the house, not being able to wear slippers, picked up the kids and ran, and ran like mob. मतलब वो जो सबसे बड़ा विस्थापन है उसी काफिले का शायद एक हिस्सा जिसने एक पुल पार करने में छत्तीस घंटे लगाए हों। लेकिन भारत का ये हिस्सा, एक वो हिस्सा जो छूट गया, इस भारत के हिस्से ने हमको पूरी तरीके से अपनाया, नहीं तो किस हालात में हम लोग आए थे। और जिस हालात में आए थे, एक व्यक्ति चोर डाकू नहीं बना जी। ये बचपन में मेरे पिताजी के मुंह से मैंने सुना, पंजाबी में बोलते थे, कभी हिंदी में बोलते थे कि हाथ ऐसे करना सीखो, ऐसे नहीं करना किसी के आगे, कभी नहीं करना। मेरी माँ कहती थी, फटा मंजूर है भाई, हाथ नहीं मांगना किसी से, मेहनत कर लेंगे। और कुछ बातें मुझे बाद में समझ आई, क्योंकि जब मैंने वकालत ज्वाइन की तो दरियागंज में हमारे सीनियर का ऑफिस और घर था, वो पुराने दिल्ली वाले थे। तो वो कहते थे कि हमारे घरों में, और मुझे जूते चप्पल वाली बात तब समझ आई, मुझे उससे पहले समझ नहीं आई क्योंकि सो नॉर्मल। वो कहते थे कि हमारे यहाँ जो परिवार में औरतें हैं वो तो सब नंगे पैर घूमते थे चांदनी चौक वगैरह के क्षेत्र में, और अमीर लोग थे, कोई मतलब ऐसा नहीं, कल्चर था नंगे पैर घूमने का, वो सब नंगे पैर घूमते थे। कहते हैं हमारी जो औरतें थी वो कहती थी ये देखो ये रिफ्यूजी आ गई है रेलवे स्टेशन पे, कहते वो अच्छी खासी लंबी चौड़ी सुंदर पढ़ी लिखी टाइप औरतें थी, लेकिन परिवारों की देखरेख करनी थी, तो उन्होंने रेलवे स्टेशन पर सामान भी बेचने का काम किया। अपने परिवार को सस्टेन करने के लिए उन्होंने सामान बेचने का काम भी किया। और यहाँ की जो औरतें थी उन्हें ये बात समझ नहीं आती थी कि कहने को तो ये बेचारे हैं, ये तो रिफ्यूजी टाइप लोग हैं, लेकिन जूतियाँ पहन के घूमती हैं। That's the impression, those are the stories and those are the narrations. The fact is that so many mistakes were made at that point in time. And this concession which came to us was not really a freedom, but a dominion status, that too at the cost of division of the country, that too at the cost when millions were killed and thousands, millions were killed. We have called it migration, but जो हिंदी का शब्द है विस्थापित, माइग्रेशन थोड़ा ही थी ये। This is complete displacement. This is hardly migration. And this displacement needs to be given the word displacement. And this is how displacement happened. But the, but the beauty of the whole thing is that this part of the country accepted us all. We all worked very hard. First generation would have suffered like hell. Second generation also would have suffered, but would have made some inroads. And third generation, by my generation, we got little normalized. And the next generation probably knows nothing of the pain which our ancestors have gone through. So today is the right day to remember all the pains that our ancestors have gone through to make this country what this country is, to bring prosperity all around, and to bring the narrative and the stories which people like us went through. I mean, in a, in a, in a lighter way, but a very serious note, I say, mere purkhe mar gaye yaar. Generation after generation protecting those lands.
सारा इन्वेजन उधर से होता था। Takshashila was funded by people like us. Traders fund करते थे उसको, सरकारें नहीं फंड करती थी, राजा थोड़ा ही फंड करता था। मर गई जनरेशन्स उस ज़मीन को बचाने के लिए। By one signature you gave it up. But this is the pain which civilizationally we should remember that this is what happens on the borders and on our borderland, and thus that consciousness towards one India has to be there. तो जब प्रधानमंत्री जी एक भारत और श्रेष्ठ भारत कहते हैं, वो मात्र नारा नहीं है। भारत की श्रेष्ठता बनाए रखने के लिए एकता और अखंडता भी ज़रूरी है, और उस एकता अखंडता के लिए अपने बॉर्डर्स की निगरानी और बॉर्डर पे जो हमारे सेनानी बैठे हैं और चौकन्नापन, उससे हटने की ज़रूरत नहीं है। वो एक कुछ कहते हैं ना शेर है, लम्हों ने ख़ता की है और सदियों ने सज़ा पाई है। तो ये जो लम्हों की ख़ता थी और वो सदियों की जो हमारी रेजिलियंस थी और काम था, उसको चौपट कर दिया कुछ लम्हों ने। इसलिए इन चीज़ों को याद रखना बहुत ज़रूरी है। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद।